नमस्कार दोस्तो एक बर फिर आप सभी का हमारे यूटीब चैनल में तहे दिल से स्वागत है स्वपन सास्त्र के अनुशार अगर आपको ये पाच पिरकार के सपने दिख जाएं तो आप लोग समझ लीजिए बहुत जल्द आप लोगों के धनवान बनने का यह संकेत है ये पाच पिरकार के सपने हैं अगर आपको भी दीख जाएं तो समझ लीजिए बहुत जल्द ही आपके उपर देवी लक्षमी अपनी कृपा बरसाने वाली हैं और वो कौन से पाच पिरकार के सपने हैं जरा आप लोग ध्यान से सुनिएगा नमबर एक देखिए अगर आपको रात में सोते समय आपके सपने में आप बहुत अमूल लिए मोटर कार से मोटर बाइक से आप कहीं सफर में जाते हैं बहुत महगी गाड़ी से अगर आप लोग सफर करते हैं यदि आपको ऐसा सपना दिखाई दे तो आपको समझ जाना चाहिए इसका मतलब है बहुत जल्द ही आप धन्वान बनने वाले हैं आपकी गरीबी जल्द ही समाप्त होने वाली है नमबर दो रात में सोते समय यदि आपको दिखाई दे कि आप किसी को उधार पैसे दे रहे हैं अपने सपने में आप किसी को उधार पैसे दे रहे हैं या फिर आप अपने सपने में कोई अच्छी सी बस्तू किसी को भेट कर रहे हैं या फिर दान कर रहे हैं यदि आपको आपके सपने में ऐसा कुछ दिखाई देता है तो इसका भी मतलब यही है आपको बहुत जल्दी ध धन की प्राप्ति होने वाली है या फिर आपका बहुत समय पुराना रुका हुआ धन आपको मिलने वाला है दो सपने हो गए पहला अमूलिय महंगी गाली से सफर करना और दूसरे सपने में आप किसी व्यक्ति को कुछ भेट करते हैं या फिर किसी को कोई बस्तू गिफ्ट कर तो इन दोनों सपनों का संकेत जल्द ही धनवान वनने का होता है नमबर तीन अगर आपको आपके सपने में पर्यों के दर्सन हो जाते हैं देवियों के दर्सन होते हैं तो इसका अर्थ भी साफ है बहुत जल्द ही देवी लक्षमी आपके उपर किरपा बरसाने वाली है आ आप इस सपने को देखने के बाद अपने घर में साफ सफाई जरूर कर लें, ये सपना जल्द ही धनवान होने का संकेत माना जाता है, नमबर चार, अगर आपको आपके सपने में दिखाई दे, पके हुए गेहूं का खेत अगर आपको दिखाई दे, आपके चारों और गेहूं पके हुए हैं, यदि आपको ऐसा सपना दिखाई देता है, तो इसका भी मतलब बहुत जल्द ही, धनवान आप बनने वाले हैं नमबर पांच, अगर आपको अपने सपने में आपके हाथ पैर में दर्द होता हुआ दिखाई दे, ऐसा कुछ आप महसूस करते हैं, जैसे कि हाथ में दर्द, पैर में दर्द, ऐसा अनुभब आप अपने सपने में करते हैं, तो इसका मतलब भी साफ है, कि आप बहुत धनकी प्राप्ति करने वाले हैं जल्दी आपको आपका फसा हुआ पैसा मिलने वाला है दोस्तो अगर आपको इन-पांच पिल्कार के सपनों में से कोई भी सपना दिखाई देता है तो आप किसी को ना बताएं क्योंकि बहुत से लोगों में आदत होती है वो अपने सपने को किसी दूसरे व्यक्ति के साथ सेयर जरूर कर देता है लेकिन दोस्तों आपको ऐसा कुछ नहीं करना है अगर आपको इन पाचो सफनों में से कोई भी सफना आया है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करके अपना प्यार हमेशा की तरह हमें जरूर दीजिएगा और आगे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो आप दीजिए हमें इजाज़त ताकि हम आप सभी के लिए एक और ऐसे ही अंसुनीवे रोचक जानकारी को ढून कर ला सके तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए